नमस्ते, Third Eye में आपका स्वागत है। तो आज तो पहले मैं ये बताऊं, मेरा चैनल आपको कितना अच्छा लगा, अच्छा है ना? मेरे चैनल से आपने कितनी आपको ज्ञानवर्धन मिला, मेरे चैनल से आपको कितना फायदा हुआ, मेरा चैनल देखने से आपकी अकल खुल गई, मेरे चैनल देखने से आपको और भी फायदे हुए, मेरे चैनल देखने से आपके घर में प्यार मोहब्बत बढ़ा, मेरे चैनल देखने से आपने अपने बच्चों को अच्छे से परवरिश दी, मेरे चैनल देखने से आपने, ये सब मेरे चैनल देखने से हुआ है। कुछ इसी तरह की बात कल Kashmir में हुई। मुझे ऐसा लगता है कि अगर आ, मेरे चैनल के बारे में कोई राय देने का कि अच्छा है कि बुरा है, उसका केवल और केवल हक आपको है। मैं कैसे कहूंगा कि ये आपको इससे फायदा हुआ, आप इससे बहुत खुश हुए, आप ये ये किए। लेकिन हमारे Modi जी तो Modi जी हैं। कल Modi जी पंचायत पंचायती राज दिवस मनाने पहुंच गए Kashmir और उसको पूरे देश में बताया गया कि ये उनकी 2019 के बाद जब 370 हटा, धारा हटाई गई थी, उसके बाद वो फौज के साथ दिवाली मनाने तो गए थे, लेकिन कल वो पाली गांव में गए और वहाँ उन्होंने एक सार्वजनिक कार्यक्रम किया। जो पेपर की रिपोर्ट है कुल मिला के वहाँ ग्राम सभा में कुल 340 घर हैं, उसमें से कुछ सेलेक्टेड लोगों को बुलाया गया, लेकिन वो सार्वजनिक कार्यक्रम उसको बुला गया है। वहाँ जैसा होता है, Modi जी ने बड़ी बड़ी बातें की, Modi जी ने बताया कि आप लोग कितने अच्छे हो गए हैं, आप लोगों का उनका पैसा बढ़ गया, आपकी बुद्धि बढ़ गई, आपकी एजुकेशन बढ़ गई, आपका सब बहुत अच्छा हुआ। और उन्होंने ये भी कहा, उन्होंने युवाओं को संदेश दिया कि आपके माता पिता, दादा दादी, नाना नानी को जो मुश्किलें हुई थी उससे मैं छुटकारा दिला रहा हूं, छुटकारा दिला दूंगा। अच्छा, अगर कल के दिन वो कह देंगे छुटकारा दिला भी दिया तो माना मानना ही पड़ेगा छुटकारा दिला दिया। वैसे ही जैसे नोटबंदी करके उन्होंने ब्लैक मनी से छुटकारा दिला दिया हम लोगों को, तो मानना तो पड़ेगा ना कि छुटकारा मिल गया ब्लैक ब्लैक मनी से। अब उन्होंने ये भी बताया कि अब जम्मू Kashmir तो विकास की रफ्तार पकड़ के बिल्कुल फुल स्पीड से भाग रहा है। आज उन्होंने कहा कि आज का जो जम्मू Kashmir है वो लोकतंत्र, विकास और संकल्पबद्धता का एक उदाहरण है पूरे देश के सामने। उन्होंने कहा ये दुनिया के सामने है। अब दुनिया के कुछ लीडर्स को क्या करें जो कश्मीरी को लेके हरदम टिप्पणी करते रहते हैं, मानवाधिकार उल्लंघन से लेके और अलग अलग तरह से। लेकिन चलिए, उन्होंने एक चीज़ और कही Modi जी ने, वो अच्छी चीज़ कही कि हम लोगों के जब से आए हैं तब से दूरियां मिटाने का काम किया है, चाहे वो दिल की दूरी हो, चाहे वो भाषा की हो, चाहे वो संसाधनों की हो। जैसे उत्तर प्रदेश में भी दूरियां मिटी हैं, 403 में हम किसी एमएलए को टिकट, एक पर्टिकुलर रिलीजन के लोगों को टिकट ही देना बंद कर दिए हैं। तो दूरी तो तब होती है ना, चार को दिया छह को नहीं दिया तो उनको मिला इनको नहीं मिला। जब दे ही नहीं रहे सब सब लोग एक जगह नज़दीक आ गए, हम भी एक जगह नज़दीक आ गए।
और एक जो सबसे बेहतरीन बात उन्होंने कही और जो हमको आपको जरा समझने वाली है कि जो लोकतंत्र है, Modi जी कह रहे हैं grassroot तक पहुंच गया है जम्मू Kashmir में। जम्मू Kashmir में बिल्कुल तृणमूल लेवल तक, अन लास्ट आदमी तक बिल्कुल लोकतंत्र से वो है। लेकिन यहाँ जरा दो तीन चीज़ें मुझे थोड़ा समझ में नहीं आ रही हैं। वहाँ से एमपी हैं फारूक अब्दुल्ला साहब, जब अगस्त 2019 में धारा 370 हटाई गई तो वो आ नहीं रहे थे सदन में। और आप सब लोगों को भाषण याद होगा जब अमित शाह साहब ने कहा कि भाई मैं क्या करूं, कोई उनके बंदूक लगा के उनको सदन में बुलाऊं, उन्होंने कहा मुझे नहीं मालूम, वो नहीं आ रहे, नहीं आ रहे हैं।
मैं सदन को अवगत कराना चाहता हूं, फारूक अब्दुल्ला जी को ना डिटेन किया गया है ना अरेस्ट किया गया है, अपनी मर्जी से अपने घर पर है, स्वतंत्र है। वो यहां आना नहीं चाहते तो मैं जबरदस्ती नहीं ला सकता। ना हिरासत में है, ना नजरबंद है, ना कुछ है। फारूक साहब अपने घर में है और अच्छे से है।
सर, उसने टेलीविजन पे कहा है कि उसे बाहर जाने को इजाजत नहीं दे रहे आप लोग।
मैं, मैं रिकॉर्ड पर स्पष्टता करता हूं, वो हाउस अरेस्ट में नहीं है, उनको नहीं आना है तो गन कनपट्टी पर रखकर बाहर नहीं ला सकते हम।
सदन को अवगत करा दिया।
पता ये लगा कि वो गिरफ्तार थे और वो काफ़ी दिन गिरफ्तार रहे, उसके बाद वो छोड़े गए हैं। ये सारे ऑपोजिशन के लीडर्स गिरफ्तार रहे लोकतंत्र की। भाई अच्छा, ये तो फैक्ट है कि ये सब लोकतंत्र के, अगर आप, आप दार्शनिक के नज़रिए से देखिए तो लोकतंत्र मजबूत, मजबूत है। लोग जेल जा रहे हैं, लोगों को जेल में बंद कर रही है सरकार, ये सभी तो लोकतंत्र है। एक चीज़ लेकिन जो हो रही है वो जरा उसको लेके थोड़ा मुझे भी समझ में नहीं आ रहा है कि इसको कैसे करेंगे। 2014 में वहाँ विधानसभा के चुनाव हुए, बीजेपी सरकार ने पीडीपी के साथ गठबंधन में सरकार बनाई, उन्होंने सरकार चलाई उनके साथ। फिर वो उनका कुछ उनसे वो हो गया, ना इत्तेफाकी हो गई, फिर सरकार अलग हो गई, हट गई, फिर उन्होंने सरकार जिसको कहते हैं उन्होंने सपोर्ट ले लिया, सरकार चली गई। 2018 में वहाँ की असेंबली डिसॉल्व कर दी गई। 2019 में 370 खत्म कर दिया गया। Kashmir की विधानसभा का टेन्योर वैसे तो 6 साल का होता था, लेकिन 2019 में धारा 370 हटने के बाद अब वो 5 साल का है। तो उसका मतलब क्या हुआ कि 2014 में अगर इलेक्शन हुए हैं तो नॉर्मल कोर्स में वो 5 साल का अगर है तो 2019, 6 साल का है तो 2020 तक उसका मियाद खत्म हो जानी चाहिए। लेकिन यहाँ पे एक बात और आती है कि जब 2018 में असेंबली डिसॉल्व कर दी गई तो वहां तो कोई असेंबली है नहीं 2018, पिछले 4 साल से।
अब थोड़ा कुछ चीजें समझ लीजिए। जो लोकतंत्र है ना, वो संविधान और कानून से चलता है। इस देश में एक संविधान है, उसकी, उसके अनुसार लोकतंत्र चलता है। उसमें बिल्कुल क्लियर लिखा है कि जब इलेक्शन किसी भी विधानसभा का टर्म सत्र खत पूरा होने से पाँच साल का और उनके रेफरेंस में छह साल का और अब पाँच साल का, जैसे भी उसको मान लीजिए, खत्म होने से पहले नई विधानसभा बन जानी चाहिए। ये सब जगह होता है। उत्तर प्रदेश में भी अभी हुआ, पंजाब में हुआ, गोवा में हुआ, मणिपुर में हुआ, उत्तराखंड में हुआ। दूसरा ये है कि अगर प्रीमेच्योर डिसॉल्व हो जाती, प्रीमेच्योर अगर उसको भंग कर दिया जाता है विधानसभा को, तो छह महीने के अंदर इलेक्शन हो जाने चाहिए। आपको याद है ना, ये तो हर जगह होता आया है। तो भंग तो प्रीमेच्योर कर दी गई है, क्योंकि 2018 में ना पांच साल पूरे हुए थे ना छह साल पूरे हुए थे, प्रीमेच्योर भंग कर दी गई थी 2018 में। छह महीने में तो वहां इलेक्शन नहीं हुआ। एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि तेलंगाना में जो 2019 में उन्होंने प्रीपोन करने के चक्कर में जल्दी भंग करवा दी थी, तो वहां पे ये सब लोग पीछे लग गए थे कि यहां तो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लग जाएगा, क्योंकि अब ये भंग हो गई और इसके बाद अब इलेक्शन होना है तो आप कोई नई स्कीम स्कीम नहीं चालू कर सकते हैं। तो अगर वहां पे प्रीमेच्योर असेंबली भंग होने से पहले मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लग जाता है, तो वो तो शायद मतलब मेरे जैसे आम बुद्धि वाले के लिए तो यहाँ पे भी वो, ला, वो लागू होता है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट, और उसमें कोई नई स्कीम, नए उद्घाटन नहीं हो सकते हैं। लेकिन एक तरफ Modi जी तो कह रहे हैं कि हमने तो अड़तीस हजार करोड़ रुपए का यहाँ इन्वेस्टमेंट ले आए। वो ये भी कह रहे हैं कि सत्तर साल में सात हजार, सत्रह हजार करोड़ हुए, हम दो साल में अड़तीस हजार करोड़ ले आए। अब मुझे, मुझे ये है कि ये इलेक्शन कब होगा इसके बारे में किसी को कोई वो नहीं है, क्योंकि अब तो एक वो डिलिमिटेशन का भी उन्होंने कर दिया है कि नए वो बना रहे हैं जिसमें जम्मू के एरिया को ज़्यादा सीटें करने का की कोशिश है, श्रीनगर के एरिया को कम करने की कोशिश है। वो उस पर मैं कई बार एपिसोड करता हूँ, कर चुका हूँ, आप भी जानते हैं उसको। लेकिन इस बीच जो ये पंचायत राज की बात कर रहा हूँ उस पर भी दो मिनट और बात कर लेंगे। पंचायत राज का इतना गजब काम कर दिया। अक्टूबर 2020 में डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल एक वहां बनाई गई पंचायत राज के उसी के दायरे में, और उसको दस और दस, दस जिले जम्मू में हैं, दस जिले श्रीनगर में हैं। हर जिले में चौदह चौदह उसके रिप्रेजेंटेटिव होंगे, काउंसिल मेंबर्स होंगे, चाहे वो जिला बड़ा हो चाहे छोटा हो, कम आबादी बड़ी आबादी, सब जगह हर माल मिलेगा, दो आना की, चार आना की, एक रुपया की, दस रुपया, हर जिले को चौदह चौदह लोग ही उसमें रहेंगे, इररिस्पेक्टिव ऑफ Size and irrespective of population. ये जो डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल का जो आया था, उसको करते समय जब इन्होंने इसको लाए तो पंचायती राज एक्ट ऑफ 1989 और 1996 के रूल्स को अमेंड करके ये बनाया था इन्होंने। ठीक है, अब इन 14 लोगों में एक आदमी चेयरमैन बनेगा, एक आदमी वाइस चेयरमैन बनेगा, कुछ इस तरह की बात थी। पांच एरिया इन्होंने आइडेंटिफाई की थी कि जो ये डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल डायरेक्टली देखेगी, वेलफेयर, हेल्थ, एजुकेशन, फाइनेंस और पब्लिक वर्क्स। आप मतलब मुझे ऐसा लगता है कि अगर आज Modi ji को इस पे बात करनी चाहिए थी तो उनको इन पांच पैरामीटर्स पे बताना चाहिए था कि जम्मू Kashmir कहाँ था और कहाँ गया है, क्योंकि ये जनरल चीज़ें। मैं बहुत अच्छा, मैं बहुत अकलमंद हो गया हूं, मैं दो साल पहले अकलमंद नहीं था, अब मेरी अकल खुल गई है। ये सब जनरल चीज़ें हैं। आप, आप ये बताइए ना कि हेल्थ में आप कहाँ खड़े थे, आप कहाँ खड़े हैं। आप ये बताइए ना एजुकेशन में कहाँ खड़े थे, कहाँ खड़े हैं। एजुकेशन की मैं एक छोटी सी मिसाल आपको दे दूं। जम्मू Kashmir में अभी मार्च महीने में इकतीस महीने बाद, क्योंकि अगस्त में वहां स्कूल बंद कर दिए गए थे, इकतीस महीने बाद फिर स्कूल खुले हैं। बीच में वो कोरोना के पीरियड में, क्योंकि कोरोना के चक्कर में सारी जो गलतियां उसको छुपाने का काम पूरे देश में हो रहा है, तो यहाँ पे भी हो रहा है, तो वो इकतीस महीने बाद स्कूल खुले हैं। फाइनेंस की क्या हाल है, क्योंकि वहां पे जो स्टैंडिंग कमेटी बननी थी, अरे जो उनकी कमेटी बननी थी वो तक अभी तक नहीं बनी है। वो स्टैंडिंग कमेटी बननी थी हर जिले में, वो भी नहीं बनी है। खैर, ये तो हो गई एक पंचायत राज की और कितना grassroots लेवल तक पहुंचा है। एक टेलीग्राफ ने एक बात और कही है कि Modi ji की रैली स्थल से कुछ दूर पर कल वहां धमाका हुआ। अब उसको कुछ लोग कह रहे हैं कि वो उल्का पिंड मेटेरॉइड जो होता है वो कोई ऊपर से आके गिर गया। भाई Modi ji गए हैं वहां तो ये हो सकता है कि एक तरह से इसको शुभ संकेत मानना चाहिए। बड़ा लीडर जब जाता है तो ऊपर के लोग भी नमन, नमन कर रहे हैं कि हम लोग वो हैं। थोड़ी ये चिंता की बात है कि वहाँ पे ड्रोन से पाकिस्तान ने अभी कुछ एक महीना दो महीना पहले वहाँ अटैक किए थे, तो ये भी मतलब वहाँ कितना सुरक्षित है व्यक्ति, वो भी एक चिंता की बात है। श्रीनगर मैं खुद गया था चार छः महीना पहले, सितंबर अक्टूबर में। आप चले जाइए श्रीनगर, कितनी आर्मी लगे। ये अलग बात है कि बहुत, बहुत टूरिस्ट आ रहा है, ये सब हो रहा है, लेकिन मतलब किसके साय में क्या अमन चैन कायम हो गया है या बंदूक के बल पे स्थिति को कंट्रोल में किया जा रहा है। एक और चीज़ उन्होंने कल, कल कही, वहां पे पाली में उन्होंने एक पावर जनरेशन का एक उद्घाटन किया और वो पंद्रह सोलर पैनल्स हुए हैं वहाँ पे, छः हज़ार चार सौ आठ स्क्वायर मीटर, six thousand four hundred eight square metre, रफली, रफली मोटे तौर पे करीब डेढ़ एकड़ में, at the cost of two point seven five crore. हम लोग यहाँ जब कोई आयोजन करते हैं ना तो इतने के दिए ये हम लोग जला देते हैं जितने में ये किए हैं वहाँ। तीन हफ्ते में, Modi ji बार बार कहें तीन हफ्ते के अंदर हमने ये कर दिया।
और इससे 340 घरों को 2000 यूनिट बिजली मिलेगी, जिससे पाली जम्मू Kashmir का पहला राज्य हो गया है कार्बन न्यूट्रल सोलर विलेज। 340 मतलब जो आबादी उत्तर प्रदेश की है ना, 24 करोड़ आबादी है, 24 करोड़। तो अगर न्यूट्रल <laughs> किसी को करना, 340 घरों का आप कहीं कह रहे हैं कि कार्बन न्यूट्रल है, उसके पीठ थपथपा जा रहा है, ठीक है भाई, अच्छी बात है। इसमें एक टेलीग्राफ ने भी स्टोरी की है, न्यूज़ 18 की एक स्टोरी 3-4 दिन पहले की है, जहां पे कहा जा रहा है कि अब पावर के मामले में हमने, हाँ उन्होंने कहा है touching new heights in power generation. ये Modi जी का भाई अंग्रेजी वाले पेपर में सब लिखा गया है, लेकिन ग्राउंड रियलिटी यह है कि न्यूज़ 18 ने भी स्टोरी की है, टेलीग्राफ ने भी स्टोरी की है कि ग्राउंड पे वहाँ पे 10 से 12 घंटे का लोड शेडिंग है, बिजली नहीं आ रही है। रमज़ान के दिनों में भी एक ऐसी स्टेट जहाँ पे मुस्लिम बाहुल्य है, जहाँ पे रमज़ान के महीने में लोग रोज़ा ज़्यादा रखते हैं, वहाँ पे स्टेट, उस स्टेट में आप बिजली 10 से 12 घंटे की कटौती करके नहीं दे रहे हैं। It is a grave situation. वहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर सब लोग इस पर बोले हैं, रिपोर्ट है, लेकिन हम we have created new stand. अब अगर कोई ये जोर से बोले तो आप क्या करिएगा? तो एक बात तो ये, चलते चलते एक बात और कर दूं भाई, एक Modi जी आपको बहुत बहुत बधाई, आपने कल एक गजब का आपने अचीवमेंट किया, आपको पहला लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड मिला है। आपसे ज़्यादा इसको कौन डिजर्व करता है देश में? अच्छे जहाज़ का एक ये भी फ़ायदा है, कल Kashmir वहीं से तुरंत उड़ के पहुंच गए, साढ़े चार पाँच बजे आपने पहुंच गए बम्बई, वहाँ पे मतलब ये अच्छी बात थी। उद्धव ठाकरे जी नहीं आए, हालांकि निमंत्रण पत्र में जो मंगेशकर परिवार था उसने उनका नाम भी नहीं लिखा था, तो मुझे लगता है कि चीफ मिनिस्टर को अगर नाम नहीं लिखा गया तो नहीं जाना चाहिए था। लेकिन एक तरफ यह है कि Modi जी को अगर अवार्ड मिल रहा था तो चले जाना चाहिए था, क्या है, नमस्ते करते और बधाई देते। तो Modi जी आपको बहुत बहुत बधाई। ये सही बात है कि आप जैसा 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 उस रिवॉर्ड, आप उस अवार्ड के उसमें साइटेशन में लिखा गया, आप जैसा युग पुरुष, आप जैसा दूरदृष्टा, आप जैसा विश्वगुरु, आप जैसा ये आज तक नहीं हुआ है कोई। तो हो सकता है कि आप, हो नहीं सकता है, सभी को ये उस अवार्ड देने वालों को, अवार्ड लेने वालों को, अवार्ड के विरोध में और पक्ष के सबको ये विश्वास है कि आप उस अवार्ड को लेके, जैसा उस लता मंगेशकर जी का अवार्ड है। अच्छा, शुरू में मुझे लगा कि ये किसी थोड़ा संगीत अंगीत के लोगों को दिया जाएगा, उसमें कुछ मीम भी बने हुए हैं कि आप संगीत तो आप समझते ही हैं। अच्छा, एक चीज़ बहुत अच्छी और है Modi जी आपकी, आप सबको जानते हैं, 40 साल पहले से आप उनको जानते हैं लता दीदी को, लता दीदी लता दीदी। अच्छा, आप ह्वेनसांग आपके गांव आया था, अलीगढ़ के ताले बजान, मतलब आप जानते सबको हैं। ये एक, एक गजब की चीज़ है। और ये ठीक बात भी है कि अगर कोई स्ट्रांग आदमी होता है, कोई अच्छा आदमी होता है, तो उसकी जान पहचान तो सब जगह होती ही है। Thank you so much Modi ji, इस अवार्ड मिलने के लिए एक बार फिर से बधाई। धन्यवाद।